ई द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः की SANSKRIT की ध्वनि पाठ्य पुस्तक RUCHIRA भाग एक।
षष्ठवर्गाय SANSKRIT पाठ्यपुस्तकम्। RUCHIRA प्रथमो भागः। पञ्चदशः पाठः। मातुलचन्द्र। पृष्ठ संख्या तिरासी से पृष्ठ संख्या सतासी तक। यह इस RUCHIRA प्रथम भाग का अंतिम पाठ है। कुत आगच्छसि मातुलचन्द्र? कुत्र गमिष्यसि मातुलचन्द्र? अतिशय विस्तृत नीलाकाशः नैव दृश्यते क्वचिदवकाशः। कथं प्रयास्यसि मातुलचन्द्र? कुत्र आगच्छसि मातुलचन्द्र? कथमायासि नभो मम गेहं? मातुलकीरसि कथम न स्नेहम्? कदा गमिष्यसि मातुलचन्द्र? कुत आगच्छसि मातुलचन्द्र? धवलं तव चन्द्रिका वितानं तारकखचितं सितपरिधानं मह्यं दास्यसि मातुलचन्द्र? कुत आगच्छसि मातुलचन्द्र? त्वरितमेहि मां श्रावय गीतिं प्रियमातुल वर्धय मे प्रीतिं किन्नायास्यसि मातुलचन्द्र? कुत आगच्छसि मातुलचन्द्र? शब्दार्थाः। प्रथम स्तंभ में SANSKRIT के शब्द हैं, द्वितीय स्तंभ में इन SANSKRIT शब्दों का हिंदी अनुवाद है और तृतीय स्तंभ में इन्हीं SANSKRIT शब्दों का इंग्लिश अनुवाद है। मातुलचंद्र, चंदा मामा।
Uncle moon.
कुतः, कहां से?
From where?
अतिशय विस्तृतः, अति विशाल।
Very stretched, extended.
दृश्यते, दिखता है या दिखती है।
It looks.
क्वचित, कहीं भी।
Anywhere.
प्रयास्यसि, जाओगे ऑब्लिक जाओगी।
Will go.
गेहम, घर को।
Home.
किरसी, बिखेरते हो, बिखेरती हो।
Scatter.
धवलम, सफ़ेद।
White.
Chandrika वितानम, फैली हुई चांदनी।
Extensive moonlight.
Tarak खचितम, तारों से शोभित।
Adorned with stars.
सितपरिधानम, सफ़ेद वस्त्र।
White clothes.
मह्यम, मुझे।
To me.
त्वरितम, शीघ्र।
Fast or as soon as.
एहि, आओ।
Come.
श्रावय, सुनाओ।
Make me listen.
वर्धय, बढ़ाओ।
Increase.
अभ्यासः। बालगीतं साभिनयं सस्वरं गायत। द्वितीयः अभ्यासः। पद्यांशान् योजयत। पुनः इसके प्रथम स्तंभ में इस गीत का पूर्वार्ध है और द्वितीय स्तंभ में उसके उत्तरार्ध लिखे हुए हैं। आपको पूर्वार्ध और उत्तरार्ध मिला करके एक अनुकूल पंक्ति का निर्माण करना है। प्रथम स्तंभ, मातुल किरसि, तारक खचितम, त्वरितमेहि माम, अतिशय विस्तृत, धवलम तव। द्वितीय स्तंभ, सितपरिधानम, श्रावय गीतिम, चंद्रिकावितानम, कथम न स्नेहम, नीलाकाशः। तृतीयः अभ्यासः। पद्यांशेषु रिक्तस्थानानि पूरयत। क। प्रियमातुल रिक्तस्थानं प्रीतिम। ख। कथं प्रयास्यसि रिक्तस्थानं। ग। रिक्तस्थानं क्वचिदवकाशः। घ। रिक्तस्थानं दास्यसि मातुलचन्द्र। ङ। कथमायासि न रिक्तस्थानं गेहम्।
चतुर्थः अभ्यासः। प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। क। अस्मिन् पाठे कः मातुलः? ख। नीलाकाशः कीदृशः अस्ति? ग। मातुलचन्द्रः किं न कीरसि? घ। किं श्रावयितुं शिशुः चन्द्रं कथयति? ङ। चन्द्रस्य सितपरिधानं कथमस्ति? पञ्चमः अभ्यासः। उदाहरणानुसारं प्रदत्तपदानि सम्बोधने परिवर्तयत। यथा चन्द्रः चन्द्र, क शिष्यः, ख गोपालः। यथा बालिका बालिके, क प्रियंवदा, ख लता। यथा फलं फल, क मित्रं, ख पुस्तकम्। यथा रविः रवे, क मुनिः, ख कविः। यथा साधुः साधो, क भानुः, ख पशुः। यथा नदी नदी, क देवी, ख मानिनी। षष्ठः अभ्यासः। मञ्जूषातः उपयुक्तानाम् अव्ययपदानां प्रयोगेण रिक्तस्थानानि पूरयत। यहाँ कोष्ठक में पांच प्रश्नवाचक अव्यय दिए गए हैं। ये अव्यय हैं कुतः, कदा, कुत्र, कथम, किम। इन्हीं अव्ययों को दिए गए वाक्यों के रिक्त स्थान में पूरा करना है ताकि एक सुंदर और सार्थक वाक्य बन सके। क जगन्नाथपुरी रिक्तस्थानमस्ति। ख त्वं रिक्तस्थानं पुरीं गमिष्यसि। ग गंगा नदी रिक्तस्थानं प्रवहति। घ तव स्वास्थ्यं रिक्तस्थानमस्ति। ङ वर्षाकाले मयूराः रिक्तस्थानं कुर्वन्ति।
सप्तमः अभ्यासः। तत्सम शब्दान् लिखत। मामा, मोर, तारा, कोयल, कबूतर।